जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर अग्रदास जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अग्रदास जी से संबंधित है यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, शेयर करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, और क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना है और प्ले स्टोर से आपको self study classes app download करना है, क्योंकि वहाँ पर आपके लिए twenty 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 test series free आपके लिए Self Study Classes ऐप में मिल रही है। और वहां पर आपके लिए क्या है कि संपूर्ण कोर्स हिंदी साहित्य का टेस्ट सीरीज भी आपके लिए वहां पर है, तो आप अपनी तैयारी को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं Self Study Classes के साथ। तो आज ही प्ले स्टोर से self study classes app download करें और अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर बनाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अग्रदास जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अग्रदास जी किन के शिष्य थे, ये बताना है। कबीर, कृष्णदास पयहारी, रामानंद या ध्रुवदास। तो क्वेश्चन नंबर एक है और आपका सही आंसर है कृष्णदास पयहारी, आपका राइट आंसर है। विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। राम भक्ति काव्यधारा में रसिक भावना का समावेश किसने किया? क्वेश्चन नंबर दो है और दो का राइट आंसर राम भक्ति काव्यधारा में रसिक भावना का समावेश किया तो किसने किया? तो आपका राइट आंसर है अग्रदास, विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तीन है, अग्रदास जी के काव्य की भाषा है ब्रजभाषा है या फिर राजस्थानी है, अवधी भाषा है या फिर खड़ी बोली है। तो अग्रदास जी के काव्य की भाषा पूछा है तो भाषा में आपका हो जाएगा ब्रजभाषा, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर है अपना चार की अग्रदास जी किस उपनाम से रचनाएं करते थे? अग्र, अग्र अली या सीता सखी या फिर अग्र सखी। तो अग्रदास जी किस उपनाम से रचनाएं करते थे? तो अग्र अली आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर पांच की दाम्पत्य मूलक उपासना पद्धति को राम भक्ति काव्यधारा में लाने वाले प्रथम संत थे नाभादास, ध्रुवदास, अग्रदास, मलुकदास। क्वेश्चन नंबर पांच का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि अग्रदास ही थे। दाम्पत्य मूलक उपासना पद्धति को राम भक्ति काव्यधारा में लाने वाले प्रथम संत कौन थे? अग्रदास। क्वेश्चन नंबर छह पूछा है अग्रदास जी की रचनाएं किस संत कवि की रचनाओं जैसी हैं? अग्रदास जी की रचनाएं किस संत कवि की रचनाओं की जैसी हैं? नंददास, कृष्णदास, परमानंद दास या सूरदास। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है नंददास, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है सीता जी की सखी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? सी, सीता जी की सखी के नाम से प्रसिद्ध कौन है? तो आपका राइट आंसर है क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर है अग्रदास, विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ क्या पूछा गया है देखिए अग्रदास जी को बाग बगीचों का कवि किसने कहा है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि अग्रदास जी को बाग बगीचों का कवि कहा है नाभादास ने या फिर ध्रुवदास, युगल प्रिया या मलूकदास। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है नाभादास, विकल्प नंबर आपका एक यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है कि अग्रदास जी की रचना है बरवैया रामायण है, कुंडलियाँ रामायण है या झूलना रामायण है या छप्पर रामायण है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर सी कुंडलियाँ रामायण आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर पूछा है अग्रदास की रचना है, रूप मंजरी है, राम रामध्यान मंजरी है, अनेकार्थ मंजरी है, रस मंजरी है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है अग्रदास जी की रचना है, तो आपका सही आंसर है राम ध्यान मंजरी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है अग्रदास जी की इस रचना में सीता वल्लभ राम की दैनिक लीलाओं का चित्रण है, यानी कि किस रचना में, हितोपदेश भाषा या फिर रा, राम ध्यान मंजरी या फिर उपासना बाबना उपासना बाबनी या फिर अष्टयाम में। तो अग्रदास की किस रचना में सीता वल्लभ राम की दैनिक लीलाओं का वर्णन है, तो अष्टयाम आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बारह पूछा है अग्रदास जी की किस रचना में राम और उनके भाइयों का सौंदर्य वर्णन के साथ अयोध्या एवं सरयू नदी की शोभा वर्णित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अग्रदास जी की किस रचना में राम और उनके भाइयों का सौंदर्य वर्णन के साथ अयोध्या एवं सरयू नदी की शोभा वर्णित है, तो यह वर्णित है किसमें, राम ध्यान मंजरी में। तो विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है अग्रदास जी के शिष्य नाभादास ने किस प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना की है, कुंडलियां रामायण, भक्तमाल, अनेकार्थ मंजरी या नवभक्त माल। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, भक्तमाल आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन अपन ने देखे। और आपके लिए एक बात और बता दें कि Self Study Classes में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अभी जो है ऑफर चल रहा है हिंदी साहित्य संपूर्ण कोर्स और टेस्ट सीरीज के लिए, और यहाँ पर हफ्ते में दो दिन आपकी फ्री ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी होती है यहाँ पर Self Study Classes ऐप में। तो इस फ्री टेस्ट सीरीज से अवश्य जुड़ें और संपूर्ण कोर्स भी हिंदी साहित्य का है और वहाँ पर ऑफर चल रहा है तो वह कोर्स भी आप खरीद सकते हैं। सबसे पहले आपके लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है Self Study Classes ऐप, और सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आपके आने वाले हैं। और आज की वीडियो में बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।